प्यारे वद्यार्थियों सब तो पहला मेरे चैनल ते तो हड़ा बहुत-बहुत सवागत है जी वद्यार्थियों आई दी वीडियो विच आप नौमी क्लास दे रही इंग्लिश विशेदा एक सैंप्ल पेपर सॉल्व करन जा रहे हैं ते एस नोड़ आपने को है जी सैंप् जूर सब्सक्राइब करके रखना है जी ते सब्सक्राइब करके बेर लाइक करने जूर प्रस कर देना है ते बेर लाइक करने प्रस करके आल दे नोटिफिकेशन जूर आण कर देना है जी ता जो मेरी हरे एक नमएं वीडियो दी नोटिफिकेशन तानों सब तो पहला मिल स वीया उन्पकंड़ आंड जा रहे हैं sample paper number one और sample paper ऐसे video ज़ो description box एक बार तुसी description box दे ज़े klik करके उत्ते कतानो link मिलेगा उस link टे click करके तुसी बाकी विश्या दी English दे होर वी sample paper हैं वो saldo कीते हूँ जो तुसी देख सकते हो तो आव होना आपके करके सारी questions नों solve कर दे हैं जी पहला question अपने को है read the passage carefully and answer the following questions तो यह देखो अपने को इस passage नों अपना पढ़ना है इस पैसे नों पढ़के नीचे अपने को कोई question पुछे गये हैं तो अपने question देखना है कि इना दे questions दे विच आपनों options नहीं देती हैं होई यहांने यह पहला question है दूसरा question तीसरा चौथा ते पंजमा किसे भी question दे अपनों कोई भी option नहीं देती हुई तो इट मिन पैराग्राफ दे बीच ही अपना आइना दे answer लबने हैं जी पहला question है what are bees ते इस दा answer देखना है जी bees are insects ते दूसरा question देखो जी मैं तोड़ा color change कर रहे हैं how do bees fly bees किस तरह fly कर दिया है ते इस दा answer रहेगा bees can fly because they have wings इस दा तुसी यह answer लिख देना है जी ते आँ तीसरा देख देख दे हैं how many legs do bees have bees निया किन यह legs हुन दिया है जागा जी they have six legs next देख दें जी next अपने को है what is the stingers used for the answer है the stingers main purpose is to help the bee defend themselves against the enemies the last अपने को question इस तरह है जी where do bees do not exist bees किते exist नहीं कर दिया है ते इस दा answer हैगा the only continent where bees do not live in Antarctica ते आहून अपना next question कर दे हैं जी ए पाइच दे पाइच कोशन अपना कर ले हैं ते next जी read the poster carefully इस poster नो अपना carefully read करना है जी poster देखो किसे दे लेटर है जी for farmers agriculture is the primary source of livelihood for about 58% of population ते नारिय अपन दिता होया जी on an average 12,000 farmer committed suicide every year ये अपनों male दी percentage दिती है suicide वाली ते female दी महराष्टरा is one of those states which records the highest number of farmers suicide ते इस तो अगे आपने को ये farmers दे लेटर आपने को five government initiatives for farmers हान एना नो तुसे देख लाना है जी एना दे लेटर आपनों कोशन पुछे जानके पहला कोशन अपने को है जी what is the percent of population dependent on the agriculture ते होने किता से अपना उपर 58% ते इस दान से आजाएगा जी which state of India has the highest number of farmers suicide ते आजाएगा जी महाराष्टरा on the average what percent of male farmer committed suicide every year ते इस दान से जाएगा जी 89% which of the following initiative is not taken by the government ते ए उपर जो लिखिया है वो नहीं है जी परदान मंत्री जीवन जोती योजना अगले है जी what do you mean by the word initiative initiative दा मतलब की हुन्दा है an act to take charge ते आँ होना पहाँ next question देख देएं जी so next अपने को है जी section B objective type questions है पहला है जी what should one aware of ते सानू किस तो बचना चाहिदा है तो ओ होना चाहिदा ही flatters जो चाप लू सान होना तो अपना बचना चाहिदा है जी अगला है जी अपने को the people laughed at boss when he first came out with his theory ते बिलकुल अपने को true है जी अगला है जी God can truly be found through dash ते अपने कोईगा through hard work तो उसनों अपना कहा देने हैं toiling c option अपने कोई जाएगी जी name the metal found on the moon ते में मून दे उपर कड़ी कड़ी अपने water मिल दी है जी तो इस दांसर लिखना है जी aluminum titanium and iron next जी who gave the coins to the boy इस दांसर आएगा जी farmer इस दांसर आजाएगा farmer वाज शुबल चंद्रा happy with the change ते इस तो अपने को true false नहीं आएगा एथे आएगा yes no yes oblique no ते आपा नो दे उपर टिक करदना है जी अगले है जी who were sue and john c ते इस दांसर आएगा two young artists ते एपने को option भी दिख़ा पांको है एथे artist आपा artist टिक करदना है जी अगले है जी who did Lenko Lencho write for her help ते लेंचो ने किसनों क्या सी help ली ते वो सी है अपने को God उसने God नों लेटर लेकी सी to help him and his family ते आहूना पांक नेक्स ते जी अपने को section C है जी ते section C दे आओ हून अपमां एक एक करके सारे ही question से लानों देख देए एवाले questions ते फिर आपमां एवाले questions दे आंसर देख देए जी ते आओ एक एक करके सारे questions दे आंसर देख देए जी ते पहला question अपने को इस तरह है जी नेम दा instruments made by जिदीश चंदर बोस ते आंसर है जी क्रेस्को ग्राफ क्रेस्को ग्राफ की है अपने को एक प्लांट्स दी ग्रोथ नों मेजर करने वाला instrument होनदा है जी अपने को ते आओ अपने next question देख देए जी ते आओ अपने next question देख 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 देए जी why must one be punctual ते answer है जी an opportunity once missed is lost forever time once lost can never be regained therefore one must be punctual ते आओ अपने next question देख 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 दे gone to the jungle with the hunting party that's why there were no men in the village ते आउना पाहूंड नेक्स कुश्चन देख दियां जी सुनार कुश्चन है जी वट वाज दा नेम आफ देर स्पेसक्राफ्ट ते आंसर आएगा अपोलो एलेवन वाज दा नेम आफ देर स्पेसक्राफ्ट ते आउना पाहूंड नेक्स कुश्चन देख दियां जी सुनार कुश्चन अपने कुश्चन है जी वट वाज उदम सिंग एथे हिजदी जगा आजाएगा उदम सिंग प्लेज ते आंसर आएगा हिजदी जगा लिख दना है तुसी उदम सिंग कुश्चन दे विच भी तानुए थे उदम सिंग ही लिखे आएगा ते उदम सिंग प्लेज वाज तो एवेंच दा मैसेकर आफ दा जल्यावला बाग ते आउना पाहूंड नेक्स कुश्चन देख देयां जी नेक्स कुश्चन है जी लिस्ट दा क्वालिटीज विच मेक अ गुड़ हूंड दी है जी ओनेस्टी, करेज, पेशन्स, तुरूथ फुलनेस, फेथ इन वनसेल्फ एन फेथ इन दा गुड़नेस अफ दा मैनकाइंड उनुदि कोश्चन देख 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 है, इंग्लिश मेन कोश पोईट्री पहला कुशचन अपने कोश्चन है, जी ओनिर विच हम आउंड थे ऑस पोयम उप द आई एन सिता गॉड ते जां आपन लिखना है, नो मैन आर फोरन ते मैं तरह डेले दोनों की तेहन दोना वी चूंचला तानों इजी लगेगा तुसी कर सकते हो जी तो आओ एक एकर के ना दान सर देख देहां परला देख देहां जी Central idea Open the eye and the see the God ते इसदे देखो Central idea के स्था लिखना है जी This is a very beautiful poem It gives us a very good message The poet says that We cannot find God in the temple आओ आपन एक्ट कोश्यनी देख दिया है आपन नो मैं इस एप्या इस तने है जी. this is a very beautiful poem it gave us a very good message all men are the same they have the same kind of body they breathe in the same way thus no men are strange or stranger or foreign we should never hate others they are all our brothers by hating others we lose their the loss their love does the poet give the message of love and brotherhood next question read the following stanza and answer the following question this stanza now we have to learn the first question is name the poem and the poet the name of the poem is the night angle and the globe and name of the poet is william copper the next g what did the night angle do all day the answer is he sang all the day long all day long next is the third question what did he stop singing when did he stop singing this dance raga he stopped singing when it was dark next question is supplementary reader is the answer is three out of the five questions on the other daily means five to five to five people have been in the same time when it was easy to do it you can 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 do it That's why he went to the farmer. तो आओ, next question दिख दि जी. तो अजयर दिखर जी. Where was Lankow's house located? सिर्फ इनना कौश्शन है. तो इसदा अंसरा लिखना है. Lankow's house was on the top of a low hill. एसदा अंसरा जागा. तो आओ, आओ, अपा नेक्स कौश्शन दिख दिना जी. भी नालतु सी लिख सकती हुए टे आओ नेक्स्ट देख दिया जी प्रश्न है जी वट वस बर्मन्स मास्टरपीस आंसर रहेगा टे आओ नेक्स्ट प्रश्न देख दिया जी इस तरह है जी आओ नेक्स्ट प्रश्न देख दिया जी आओ नेक्स्ट दिख दिया जी तै हो नेक्स्स ग्रेश्न देख देखते हैं जी ग्राज देला कॉश्ण जी है पहला कुश्ण आपने कुशन है जी इन दा फॉल्विंग वर्ड, रन मीन्स रेस और ट्रेवल, देखो इस दे विच आपां देखना है कि रांदा की मतलब है, किस लाइन दे विच देखो इन लिखे हुई है, ट्रेंस ओफन रन लेट इन दा विंटर, ते इस दे विच जो रन लिख्या होया है, इस दा की ते इस दा अंसर तुसी लिखना है, ट्रेवल, ते आओ नेक्स देखते हैं जी, नेक्स अपने को है, यूज दा वर्ड फेस, फेस वर्ड नू अपां यूज करना है, एक संटेंस दे विच आपां फेस नू अज अज अवर्ड यूज करना है, ते देखो नाउन दे विच अपने को है जाएगा, यूज फेस इज ओईली, ते इसे तरह वर्ड विच देखो जी, वर्ड विच आएगा, आई हैव फेस्ट मैनी प्रॉबलम्स इन लाइफ, ते आओ नेक्स देख देएं जी, नेक्स अपने पास है जी, गिव दा साइनोनियम ऑफ दा हेस्ट एंड मा हैं लाइजिंग, नेक्स है जी, फिल इन दा ब्लैंक विद दा क्रेक्च वर्ड, ते केड़ा वर्ड आपां यूज करना है, ते देंजर वाला वर्ड यूज करना है, डू नाट डेश यूर लाइफ बाए गोईंग नियर दा फायर, ते देंजर दीजेगा, अपने को दें नेक्स्स नोन अपने को है जी ट्रांसलेट एनी थी संटेंसेज प्रॉम इंग्लिश टू पंजाबी ते ये थे थी संटेंसेज क्या गया है मैं तो अडेली पूरे ही कीते हैं ते पहला देख़ा अपने को है जी stir him away from the envy ते इस दा जाएगा उसनों इरखातों दूर रखो अगला है जी time and tide wait for none समाते लहर किसे दिऊडीक नहीं कर दे the moon is not a self-luminious body ते इस दा जाएगा चंदरमादी अपने कोई रोशनी नहीं होंदी अगला है जी लक्षमी भाई was born on 16th November 1834 ते इस दा जाएगा लक्षमी भाई दा जनम 16 November 1834 होया सी नेक्स्ट जी अर्जुना fiercely attacked the corves that day ते इस दा जाएगा उस दिन अर्जुन ने कौरवा उत्ते जोड़दार हमला कीता ते आहुना पान नेक्स देख देयां जी नेक्स्ट अपने को है translate any three of the following sentence into English ते ये भी पांच है ने दा डिली पंजे दे पंजे कीते हैं जी पहला है अपनी सेहत दा त्यान रखो टेक केर आफ यूर हैल्थ वड्या दा केहां मनो अबे यूर एल्डर्स चाह त्यार है दटी इस रेडी अदले दा बदला टिट फॉर टेट खबे हाथ चलो वग टू यूर लेफ्ट साइड ते आहून अपना नेक्स देख देयां जी नेक्स रून अपने को है जी डू अज डिरेक्टर ते देखो इस दा पहला कोशन है जी फिल इन दा ब्लैंक विद शुटेबल डिटर्मिनर इस देख इच जा एवरी वर्ड अपना यूज करना है डैश बॉइ गेट्स आपकेट अफ स्वीट ते थिया जागा एवरी एवरी बॉइ गेट्स आपकेट अफ स्वीट नेक्स देख फिल इन दा ब्लैंक विद ग्रेक्ट मॉडल ते मॉडल दे भीच अपने को आजने हैं कैन, कुड, शैल, वूड इस तरह अपने को आजने हैं मस्ट, ओर, टू इस तरह सारे अपने को मॉडल हैं ते यू डैश हैव यूटर प्राइज टमारो ते एक प्रामिस दे रिलेटर है ते इसलिए इते अपने को must भी आ सकता है ते must भी तुसी लिख सकते हो You must have your prize tomorrow ते जहाँ इते तुसी shall भी लगा सकते हो You shall have your prize tomorrow ते next question देख देयां जी Fill in the blank with suitable preposition He came dash daybreak तो he came before daybreak इते तुसी before लिख देना है इस blank देविच तुसी जो before आ जाएगा इस blank देविच अगला है जी Fill in the blank with stable conjunction Wait dash I come back ते एते दुसी लिख देना है जी Until इस blank देविच आ जाएगा Until Wait until I come back Next है जी Identify the subordinate clause Look before you leave ते इस देविच अपने को subordinate clause आ जाएगी Before you leave यह अपने को subordinate clause है ते किस तरह दी है जी Adverb clause है Next देखो जी Change the voice Change the voice देविच देखो अपने को किया जाएगा The nurse is looking after the patient इस दा अपने को answer देखो किया जाएगा The patient is being looked after by the nurse Next है Change the reported speech He said to me Honesty is the best policy ते एक सुनों आपने को universal truth है ते universal truth देविच आपने को लिख देना होंदा है He इस तरह जाएगा Said भी इस तरह जाएगा To me दी जगा आते थे That आजाएगा He said that Honesty is the best policy ते ए इस तरह लिखे भी होया था डेली जी ते आओ होना आपने next देख दे है Fill in the blank with the ing form Present participle जाएगा इसनों जेरंड कह देने है ते no dash in this compartment ते जगा spitting ते जगा जो blank है Blank दी जगा तो उसकी की लिखे देना है Spitting जिसनों आपना थुकना बोल देने है S P I T T T I N G Spitting ते next है Put the correct verb in the blank Neither he nor I Dash money to spare for his treatment ते एथे dash दी जगा Has जाएगा दुमा विच आपने को हैवा जाएगा जी को को plural है He ये ते आई दी गल हो रही है दो जाने आदी Neither he nor I दोना दी गल हो रही है इसलिए अपने को हैवा आएगा Oil and water Dash Mix ते थे do not जान दस दुमा विच आपने को आजाएगी Do not क्योंकि ये भी अपने को plural है Oil and water दो दी गल हो रही है इसलिए अपने को Do not आएगा Oil and water Do not mix ते आउस्टोन आपने नेक्स देख देएगा Next आपने को है Question number 9 ते इसदे विच अपने को और है नीचे अपने को है Write an email to your friend Inviting him to watch a play ते आप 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 ये वडा question देख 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 किया सकता है लेख हो email किसता लिखनी है पहला तुसी to जिसनों तुसी email पेजनी है उसता address लिख देना है फिर from एते तो अपना email address आजाएगा एते जित तुसी page नी है उसता email address आजाएगा फिर एस जगाते तुसी date पा देना है then subject आजाएगा अपने को play at gcw ते एh gcw दा मतलब की है government college for women ते तुसी सेम एसे तरह ही लिख देना है इसनू ते फिर लिखना है तुसी अपने friend दा name उसनू high weapon तुसी ये थे कोई भी नाम लिख सकते हो I am going to government college for women, I am research to watch the play on 6th July 2000 कोई भी date लिखी जाए सकती है जुदी ही तुसी 6th July लिखना कोई भी date जिसने तरह paper हो रहे है तुसी ओड़ भी लिख सकते हो would you like to come फिर एथे question mark let me know by Tuesday so that I can buy your ticket to your love ते नाल एथे तुसी अपना नाम लिख देना है ते एथे send the option ते click कर देना है जी ते सेम इसे तरह ही तुसी पूरा जो invitation हो बना के paper दे विच लिख देना है जी ते आँ होना अपने next question देख देना जी so next अपने को है जी write any one paragraph golden temple जा my neighbor ते एक paragraph लिखना है ते तो हड़ेली मैं the golden temple ते एक पैरा लिख रहा है ते उस तो बाद अपने को है एक letter ते दो letter जान इना विचों और है ते आपा नीचे वाड़ी जो letter है write a letter to your cousin to spend his summer vacation with you ये वाला letter तो डेली मैं कर रहा है हां जी hope पैस तोन ता नो सारह ही जो question हाची तरह समय लग रहे होंगे जेकर वीडियो तो अच्छी लग रही है ते इसनों like करते शियर जूर कर देना है मेरे चैनल नू subscribe करके जूर रखना है ते subscribe करके bell icon नू जूर प्रेस करके all the notification नू जूर on कर लणा है ता जो मेरी हरे एक नमी वीडियो दी notification ता नू सब तो पहला मिल सके ते आहुना पहाँ एपराग्राफ ते इस लेटर नू देख देहां जी पराग्राफ कर देहां जी The Golden Temple Amrishar is called Guru Ki Nagari It is famous for Golden Temple The temple is situated in the city It is surrounded by many narrow lanes The golden shrine built in the middle of the shrover shines at the sunrise and sunset It was built by Guru Arjan Dev Ji It is a unique experience when Granth Sahib is bought out from the Akaal Takht amidst chanting of heims and blowing of bagels The Akaal Takht facing the Harmandir Sahib was built by Guru Hargobin Singh Ji It is used for holding courts The complex has a museum of rare painting, books and shastra etc The lives of the gurus are described through them There is a big bazaar near Darshini Diori Gutkas, Kadas are also articles The other articles related to the Sikh religious religions are sold there Homemade pappar vadiya, chura bangles, dry fruit are also sold in many shops There are numbers of hotels and guest houses near the temple for tourists to stay There is a shrine for also for the pilgrims in the temple The golden temple is a worth visiting place I am fine and hope for the same for you I am writing this letter and waiting to spend your summer vacation with me It will be great fun if you spend your summer vacation with me We will have a nice time together Shimla is a beautiful hill station We will go to many places We will play in snow I hope you will come And with regards to uncle and aunt Your loving cousin ते यह थे दूसरी आपना नाम लिख देना है जी हो पैस्पून तानों सारी जो कोश्ण करवाई हान वो अच्छी तरह समय लग गये होंगे जेकर वीडियो तरनों अच्छी लगी तेस्ट लाइक करते शेयर जूर कदना है जी मेरे चैनल नूं सिब्सकाइब कदना ते बैल लाइक करनों भी यूपैस करते ना ते हुन सुना पाम मिलांगे एक नमी वीडियो विच एक नमी जान करी लेके उतन तक ली तानवाद